और अब बात करते हैं आम आदमी पार्टी की, जिसकी मुश्किल लगातार बढ़ती दिखाई देती, कभी किसी मामले को लेकर, कभी किसी मामले को लेकर। और एक और सबसे बड़ा मामला था लाभ के पद का मामला, जिसको लेकर आम आदमी पार्टी के 20 विधायकों के खिलाफ आरोप लगे थे और इनके खिलाफ दायर याचिका पर चुनाव आयोग में आज अंतिम सुनवाई होनी है। चुनाव आयोग को अब दिल्ली हाईकोर्ट के आदेशानुसार लाभ के पद की परिभाषा तय करने के मामले में सुनवाई करना है और पिछली सुनवाई में आयोग ने आपके 20 विधायकों की उस याचिका को खारिज कर दिया था, जिसमें याचिकाकर्ता से प्रतिवादियों को जिरह करने की इजाजत देने की मांग की गई थी। मुख्य चुनाव आयुक्त ओपी रावत, चुनाव आयुक्त सुनील अरोड़ा और अशोक लवासा ने अपने 70 पन्नों के आदेश में साफ किया है कि इस मामले में याचिकाकर्ता से जिरह की कोई दरकार नहीं है, क्योंकि वो इस मामले की कार्यवाही का गवाह नहीं है। साथ ही प्रतिवादी अपनी अर्जी में दी गई दलील के मुताबिक इस मामले में किसी गवाह को पेश किए जाने की जरूरत साबित करने में भी नाकाम रहे हैं। इससे पूर्व दिल्ली हाईकोर्ट ने चुनाव आयोग की सिफारिश और राष्ट्रपति की अधिसूचना को रद्द कर दिया था और दिल्ली हाई कोर्ट ने आदेश दिया था कि इन विधायकों की सुनवाई ठीक से नहीं हुई है, इसलिए इस मामले में आयोग फिर से सुनवाई करे, जिसके बाद निर्वाचन आयोग ने विधायकों को फिर से सुनवाई के लिए बुलाया।